हाँ भाई दोस्तों welcome back to Jeevan Gyan and कई वीडियोस में मैं बात कर चुका हूँ कि with dedication with persistence you can achieve anything in your life और वो कहते भी हैं कि अगर किसी चीज़ को आप शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसको आपका बनाने में लग जाती है। वो बात सही भी है बट uh, इसी के साथ मैंने एक वीडियो में ये जिक्र भी किया था कि you must have a plan B C D you must have an alternative route then only you would be in a better situation to deal with the life and to deal with the situation. कुछ दोस्त इसको अपोजिट लेते हैं, दोनों बोलते हैं यार दोनों विपरीत बात है तो दोनों सच कैसे हो सकती हैं, और कुछ दोस्त बोलते हैं कि दोनों अलग अलग पहलू हैं। मेरे हिसाब से दोनों इंटरकनेक्टेड हैं। To look towards the holistic view, एक बिग पिक्चर अगर आप इसको देखें तो ये सोचिए कि दो कैंडिडेट्स जो इंटरव्यू देने जा रहे हैं कहीं पे नौकरी के लिए, उनमें से एक जो घर पे बैठा हुआ है और दूसरा नौकरी कर रहा है पहले से ही, ठीक है, कमाई कर रहा है। तो जो घर पे बैठा हुआ है, जिसके पास पैसे आ नहीं रहे हैं, केवल खर्चा लग ही लग रहा है उसका, तो वो मतलब बेटर सिचुएशन में होगा इंटरव्यू देने के, या फिर जो पहले से नौकरी कर रहा है, he has an experience and उसके पास पैसे भी आ रहे हैं, तो उसे ज़्यादा टेंशन भी नहीं है, चिंता भी नहीं है कि हाँ होगा तो होगा, नहीं होगा तो कोई इशू नहीं है, बाकी आगे देखेंगे। He would be have in a good stable condition, ठीक है, तो वो अच्छे से इंटरव्यू दे पाएगा और मेरे ख्याल से वो अच्छे से सक्सीड भी कर पाएगा। डेफिनेटली नॉलेज डेफिनेटली मैटर्स कि हाँ किसको नॉलेज ज़्यादा है चीज़ों के बारे में, बट uh, मेरे तीन साल के करियर में मैंने ये चीज़ समझी है कि नॉलेज से ज़्यादा एक्सपीरियंस बोलता है, ठीक है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है और नॉलेज है तो definitely you are far apart, आपको <laughs> कंसीडर किया जाएगा। बट अगर आप केवल नॉलेज और एक्सपीरियंस को रखेंगे तो आप कितनी बड़ी डिग्रियाँ क्यों ना ले लो, अगर एक्सपीरियंस नहीं है आपको उस चीज़ का, hands on experience, you won't be considered. तो ये चीज़ें हैं। इस पर एक चीज़ और ऐड ऑन करना चाहूँगा, मैं बोल चुका हूँ कि you must have a plan B C D, but when you having a plan A तो give your full focus to plan A, है ना। प्लान ए पे फुल फोकस करो, पूरा ध्यान लगा के, but you definitely have alternate route. आपको पता होना चाहिए अगर प्लान ए फेल हो जाता है तो मेरे पास PLAN B C D है, ठीक है, तो I can go that one. तो अगर प्लान ए फेल होता है तो go to plan B, give your full dedication to plan B. Then अगर वो फेल हो जाता है plan C D. Backup route आपके पास हमेशा होना चाहिए, याद रखिएगा, ठीक है। कई मूवीज़ में भी आप लोगों ने देखा होगा, अगर कोई मूवी ऐसी याद आ रही है तो मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे लिख के बता सकते हैं आप। और ध्यान रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए। इस पे मतलब एक चीज़ और ध्यान आई कि आपकी जो मतलब कुछ लोग कमाते हैं ना, कुछ पैसे कमाते हैं या फिर कुछ नौकरी लगा रहे हैं, सैलरीड इंडिविजुअल्स जो लोग हैं, तो जो केवल एक सैलरी पे जी रहे हैं, वो लोग मतलब बड़े मजबूरी से काम कर रहे हैं। उन्हें डर भी है कि हाँ कहीं नौकरी ना छूट जाए, नौकरी ना चली जाए। और वहाँ पे जो लोग जो पैसिव इनकम पे काम कर चुके हैं, जिनकी अल्टरनेट सोर्सेज ऑफ इनकम है, तो उनको भी मतलब नौकरी से ऐसा कुछ नहीं है कि मजबूरी नहीं है कि हाँ काम करना है, काम क्यों नहीं करना। तो वो लोग ज़्यादा अच्छे से नौकरी कर पाएंगे, अच्छे से खुले दिमाग से काम कर पाएंगे और शायद ग्रोथ की तरफ फोकस कर पाएंगे। अदरवाइज़ अगर आपका सिंगल सोर्स ऑफ इनकम है तो आप मजबूर हो जाते हो और आपका ध्यान उस पर ही रहना पड़ता है ना, आप छोड़ नहीं सकते उस चीज़ को। इसमें से अगर आप किसी बात पे सहमत हैं तो गिव मी अ लाइक, अगर आप सहमत नहीं हैं, आपके कुछ और डिफरेंशियल थॉट्स हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे लिख के बताइएगा और जुड़े रहिएगा डेली वीडियोस के लिए। Till then stay happy, stay healthy, no sorrow, until tomorrow. खुश रहो, खुश रखो। जय हिंद, जय Bharat. We are coming to the final twos.